What's up guys, आज हम देखने वाले हैं WORLD LEADERS CONGRATULATE TRUMP, I will end all WARS। तो ये भी कहा गया है और पूरी दुनिया के जितने भी लीडर हैं उन्होंने किस तरीके से विश करा है वो भी देखेंगे और कैसे रोक सकते हैं वॉर। भाई करवा भी तो वो हथियार भी तो वहीं से जा ही रहे हैं।
वहीं से जा रहे हैं हाँ।
तो मुझे लगता है बोला तो था इसने, हाँ जब कैंपेन कर रहा था कि ये पैसे की जो वेस्टेज हो रही है इस पर मैं ध्यान दूंगा। देखते हैं क्या होता है। 1 2 3, prashsnt dhawan sir की वीडियो, 1 2 3 गो।
नमस्कार, welcome to studyiq, मैं हूं prashsnt dhawan। So donald trump ने Officially जीत डिक्लेयर कर दी है।
I will end all the WARS।
जो स्पीच है इनका विक्ट्री स्पीच, जो शब्द उन्होंने यहां पर यूज किए हैं कि ऊपर वाले ने मेरी जान एक रीजन के लिए बचाई है, मरते मरते बचा हूं, गोली सीधा कान के पास गई थी, इसका रीजन है मैं इतिहास बदलने वाला हूं।
हाँ, ये।
और लिटरली donald trump इतिहास बदलने वाले हैं। वो गोली कुछ सेकंड्स इधर उधर जाती तो सिचुएशन
हम्म।
Hmm,
कंप्लीटली चेंज हो जाती। और यहाँ पे आप देख पाएंगे pm modi ये कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं donald trump को और यहाँ पर कह रहे हैं heartiest congratulations my friend donald trump।
My friend,
मुझे अच्छे से याद है
friend
इंस्टा पे पढ़ा था मैंने।
बाइडन जब जीते थे तब ऐसी कॉन्ग्रेचुलेशंस मोदी जी ने नहीं दी थी। मोदी जी भी काफ़ी खुश हैं कि donald trump बन गए हैं the forty seventh president of United States of America.
president of United States.
और आप नोट करना, जब ट्रंप प्रेसिडेंट थे 2016 से लेकर 2020 के बीच में, उस वक्त मोदी जी और ट्रंप की जो आइकॉनिक फोटोज हैं, चाहे वो हाउडी मोदी इवेंट हो यूएस में या फिर नमस्ते ट्रंप इवेंट हो इन
हम्म।
हम्म,
इंडिया, जो ये फोटोज हैं इन्होंने यहाँ पर ये भी पोस्ट करी है। ये जो आइकॉनिक जी सेवन समिट हुआ था 2019 का पेंडेमिक से पहले, उसकी भी फोटो है।
ये मोदी जी के अकाउंट से, हाँ।
ऑब्वियसली नरेंद्र मोदी जी काफ़ी खुश हैं कि हमें एक ट्रंप वाले यूएसए से बात करनी होगी compare to a Biden led US. और मोदी जी से भी ज्यादा अगर कोई वर्ल्ड लीडर खुश है ट्रंप की जीत से तो वो है बेंजामिन नेतन्याहू।
हाँ।
यहाँ पे आप देख पाओगे इनकी tweet, dear Donald Melania Trump, congratulations on history's greatest comeback.
आहा, yes, Israel भी खुश।
बिल्कुल ये इतिहास का सबसे बड़ा कमबैक माना जाएगा। याद रखिए ट्रंप पर केस कर दिए गए थे, बताया जा रहा था कि
हाँ,
ट्विटर अकाउंट सस्पेंड कर दिया था, याद है?
इनको जेल भेज दिया जाएगा, इन पर दुनिया भर के आरोप लगाए
हम्म, हम्म,
हम्म।
गए, मारने की कोशिश करी गई कई बार, still somehow some way he came back.
हम्म।
और अब लग रहा है कि जेन्युइनली हिस्ट्री ये
और भी स्ट्रॉन्गर,
हम्म।
बदल देंगे, क्योंकि ट्रंप का जो स्पीच है, पहली बात तो ट्रंप जिस तरीके से अपने विक्ट्री स्पीच को डिलीवर करने के लिए आए, ये साइड मैं आपको दिखाना चाहता हूं, दिस इज हिस्टोरिक। और साथ ही साथ वैसे मैं ये भी ऐड कर दूं कि इवन दो दुनिया भर के world leaders, Emmanuel Macron, Keir Starmer, various world leaders donald trump को कंग्रेचुलेट कर रहे हैं, अभी तक कमला हैरिस ने ये एक्सेप्ट किया नहीं है कि ये इलेक्शन हारी है। I think कुछ घंटों बाद उनकी स्टेटमेंट आएगी, बट वर्ल्ड लीडर्स मान रहे हैं कि इलेक्शन के जो अभी रिजल्ट है, चाहे ट्रंप के पास 270 का जो आंकड़ा है ये अभी तक पहुंचे नहीं है, मगर जो रुझान है इतने ज़्यादा स्ट्रांग है, इतनी आप कह लीजिए स्ट्रांग वेव है ट्रंप
अच्छा।
हम्म, स्ट्रॉन्ग वे।
सपोर्टर्स की, इनको इतने वोट्स पड़े हैं कि आराम से ट्रंप इलेक्शन जीत जाएंगे। और ये जो वीडियो है जहां पर ट्रंप अपनी जीत एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये आप देखिए, this is a very special video.
तगड़ा फ़ैन बेस है वोटर्स के साथ साथ।
इनक्रेडिबल सीन्स आपको दिखेंगे यूएस में लोग जो ट्रंप के सपोर्टर्स हैं ऑब्वियसली वो सड़कों पे सेलिब्रेट कर रहे हैं।
हम्म।
लोग काफ़ी खुश हैं ऑल टुगेदर और लोगों को उम्मीद है कि आने वाले चार साल बहुत अच्छे होने वाले हैं। इसके दो प्राइमरी रीज़न है। पहली बात तो ये ट्रंप का एक मोटो ये है
एंड ऑफ़ द वॉर
हम्म।
कि मैं वॉर स्टार्ट नहीं करूँगा। I am not going to start war. आने वाले चार सालों में नो वॉर्स, और जो वॉर्स चल रही हैं मैं उनको समाप्त कर दूँगा। नाउ देखिए, जो इसराइल हमास वाला इशू है उसमें मुझे लगता नहीं है कि ज़्यादा ट्रंप इंटरवेंशन करेंगे, उल्टा नेतन्याहू को ये खुला हाथ दे देंगे, जो भी ह्यूमन राइट्स वगैरह की थोड़ी प्रॉब्लम आती थी वो भी गायब हो जाएँगी। और बिल्कुल ईरान के against, I mean right now इस वक्त अगर एक देश
नहीं, इस ट्रंप ने तो बोला था सीधा
हम्म।
बहुत नर्वस होगा तो वो
सीधा उनके उस पे
न्यूक्लियर पे।
है ईरान, क्योंकि ट्रंप हार्ड कोर अगेंस्ट है ईरान के।
ऑयल उस पे न्यूक्लियर उस पे कर दो।
इससे पहले भी जब इनकी पहली टर्म थी इन्होंने ईरान पर हैवी सैंक्शन लगाए थे। इस बार भी ये काफ़ी बार कह चुके हैं कि करो ईरान पे अटैक, करो ईरान पे अटैक। सो इसराइल की जो वॉर है अगेंस्ट हमास या फिर हिजबुल्ला, उस पर ज़रा इम्पैक्ट पड़ेगा नहीं, बट रशिया बहुत खुश होगा क्योंकि ट्रंप दबाव डालेंगे यूक्रेन पर।
तू तो गयो। हम्म।
जितनी ज़मीन हार चुके हो अब गई वापस नहीं आने वाली, अब ये वॉर ख़त्म करते हैं, सुलह कराते हैं, ठीक है, जो भी अब इशू है इसको ख़त्म करते हैं।
हम्म।
We do not want more wars. और इसका देखिए बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट भारत पे भी पड़ेगा। और उसके अलावा मैं आपको बता दूं, अमेरिकन जो जनता है वो इसलिए खुश है क्योंकि कई लोग अब वेट कर रहे हैं टैक्स में कब छूट मिलेगी। इंडिया में भी मैं आपको बता दूं,
हम्म झूठ।
हम्म।
कल को कोई लीडर ये बोल दे टैक्स में छूट देगा, मिडिल क्लास भर के वोट देगी उसको।
हम्म, भर के वोट देगी।
ट्रंप ने भी यही कहा है कि इनकम टैक्स में तुमको छूट दूंगा, वेरियस और टैक्सेस में छूट दूंगा, क्योंकि लोग हैवीली टैक्स थे। और यूएस स्टॉक मार्केट भी मोस्ट प्रॉब्ली, अनलेस अनलेस बोलना पड़ेगा कोई पेंडेमिक वगैरह ना हो जाए, उसका मैं कह नहीं सकता, बट जो अभी के लिए ट्रंप का प्लान है, चीज़ें उसी के हिसाब से अगर चलती है तो ट्रंप मेजर कंपनीज के भी जो टैक्सेस हैं ये बहुत ज़रा कम कर देंगे, जिससे उनका प्रॉफिट बढ़ेगा।
लोगों की सैलरीज भी बढ़ेगी।
अमेरिकन स्टॉक मार्केट हो सकता है कि आने वाले चार सालों में नॉन स्टॉप स्पीड से भागे।
हम्म।
मगर एट द सेम टाइम मुझे एक बात बोलनी पड़ेगी, जयशंकर साहब भारत के विदेश मंत्री, जिनको मैं ये भी कहूँगा कि ना सिर्फ मंत्री जियो पॉलिटिक्स में और आगे जाकर जो होगा, एक जो ट्रैजेक्टरी चल रही है दुनिया की, उसकी जो इतनी गहरी समझ है इनको, इनके स्पीचेस जो ये कहते हैं सुना कीजिए, आपको दुनिया के बारे में
हाँ। भाई।
बहुत कुछ पता लगेगा यस नो डाउट
बहुत डीप इनसाइट मिलेगी।
हम्म।
काफ़ी कम बोलते हैं क्योंकि मिनिस्टर हैं, काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं इन पर, खुल के नहीं कह सकते।
हाँ।
बट इन्होंने रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया में एक स्टेटमेंट दी है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी है। इन्होंने ये कहा है कि यूएस अब और ज़्यादा आइसोलेशनिस्ट हो जाएगा, मतलब कि एक ऐसा देश जो खुद को दुनिया के और प्रॉब्लम से दूर कर लेगा।
हम्म।
ये जो ट्रंप की स्टेटमेंट है, नो वॉर्स, कोई वॉर नहीं होगी, सब खत्म कर दूंगा, ये देखिए, थोड़ा सा शुगर कोट करके इसको दिखाया जा रहा है। असली यूएस का यहाँ पर अभी मकसद ये है कि हम दुनिया से उलझना नहीं चाहते, हमारी इकोनॉमी, हमारी ओवरऑल जो डेट की कंडीशन है हमको अलाउ नहीं करती कि और प्रॉब्लम्स में हम घुसें।
हम्म
तो एक बार को हो सकता है कि दुनिया के बाकी इलाकों में ट्रंप के अंडर, ट्रंप की प्रेसिडेंसी के अंडर वॉर बढ़ जाए, क्योंकि चाइना को पता है ताइवान को बचाने के लिए कोई आएगा नहीं।
पॉइंट
रशिया को भी पता है कि कल को you know कोई छोटा देश है एस्टोनिया या लिथुआनिया, उसके अगेंस्ट रशिया कुछ करता है तो यूएस बचाने के लिए नहीं आएगा। जयशंकर साहब ने ये स्टेटमेंट, इंटरेस्टिंग बात देखिए, श्रू डिप्लोमेट है ये। ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश जो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है
जो
हम्म
यूएसए पर सिक्योरिटी के लिए,
यूएसए पर
हम्म
ऑस्ट्रेलिया में आज के समय ये गए हैं, वहाँ पर इन्होंने ये बात कही है कि यूएसए देखिए अब बचाने नहीं आने वाला, यूएसए धीरे धीरे ना दुनिया से खुद को दूर करता रहेगा कि हमारे पास मत आओ, हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं है। ट्रंप के अंडर ये और ज़्यादा होगा, ट्रंप की पॉलिसी ही रहेगी कि मुझे पहले यूएसए का जो डेट है कम करना है, यूएसए के टैक्सेस अरेंज करने हैं, यूएसए की जो अर्थव्यवस्था है वापस इसको ठीक करना है। और इसका मैं आपको बता दूं बड़ा इंपैक्ट होने वाला है उन देशों पर जो बहुत विकसित है और हिस्टोरिकली यूएसए के बहुत ट्रस्टेड एलाइज रहे हैं,
बाद में दुनिया को करूँगा। हम्म
बहुत ट्रस्टेड एलाइज
जैसे यूरोप। यूरोप में आपको बता दूं कोई बड़ी बात नहीं है, आने वाले चार सालों में खुद की आर्मी बनानी स्टार्ट कर दे, क्योंकि ट्रंप के अंडर जो प्रोटेक्शन इनको पहले मिलती थी वैसी नहीं मिलेगी। Same case for Australia, same case for Japan. India की इंपॉर्टेंस बढ़ने वाली है। इंडिया एक ऐसा कंट्री जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स है, साइजेबल मिलिट्री है, खुद को डिफेंड कर सकता है।
साइजेबल मिलिट्री
इंडिया की इंपॉर्टेंस बहुत बहुत ज़रा बढ़ जाएगी आने वाले चार सालों में। और अभी मैं वैसे एक अलग से भी वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसमें मैं हर कंट्री पे क्या इम्पैक्ट होने वाला है ट्रंप का, ट्रंप की नीतियों का, उसका मैं आपको एक प्रॉपर डिटेल्ड एनालिसिस दूंगा। बट अभी के लिए मैं आपको बता दूं, what we are seeing is historic. मैं कॉन्स्टेंटली उस गोली के बारे में सोचता रहता हूँ, कुछ इंच अगर इधर उधर हो
हम्म इधर उधर
अगर उधर हो जाता उस दिन।
जाती, मैं आपको बता दूं हिस्ट्री का कोर्स बदल जाता।
बहुत बड़ा बवाल।
नाउ अब जो होने वाला है दिस इज हिस्टोरिक, और इसके चेंजेस आप खुद महसूस करेंगे आने वाले चार सालों में।
हम्म
Oh yeah, and one more thing, make America great again.
And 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 finally
एक चीज सोच के चलनी पड़ेगी, प्रेसिडेंट जैसे अगर अब आ गया ट्रंप, जिस तरह के उसके भाषण रहे हैं कि मैं वॉर नहीं होने दूंगा, मैं रोक भी दूंगा, तो उसका एक पता है क्या, मुझे लगता है किसी और मामले में होना और रशिया और यूक्रेन वाले में आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ट्रंप की जो वीडियोस हैं पहले की भी आ, उसके साथ आ, पुतिन के साथ थोड़ी ठीक सी आती है, और तो उनका एक बॉन्ड है एक अलग लेवल का।
हम्म
और यूक्रेन को मुझे लगता है यूक्रेन पे से अगर अमेरिका का हाथ हट जाएगा तो वैसे ही कुछ नहीं कर सकता वो, सबसे बड़ी बात है।
वो तो कर ही अभी तक सर।
और ट्रंप ने अगर कहा है कि वॉर रोकूंगा तो सीधा बोलेगा भाई देख अपने नंबर तो कर नहीं सकता और लेट्स एंड दिस, क्योंकि बहुत टाइम से ये लगा 2022 से सिचुएशन और इकोनॉमी उनकी हिली पड़ी ऑलरेडी।
हाँ हाँ और इसराइल को थोड़ा फ्री हैंड वो मिल जाएगा।
अमेरिका को पता है कि हम जिस तेजी से हम एक टाइम पर ग्रो करते थे उस तरीके से वो ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, तो नो डाउट।
हम्म वो अब नहीं, अब पहले की तरह हाँ।
और जिस तरीके से मोदी जी ने वो ट्वीट करा है वो ये दर्शाता है कि कितना मतलब उन्होंने खुशी हुई है उनको, क्योंकि एक होता है सिर्फ आई कॉन्ग्रेचुलेट या इस तरीके से करना, एक फोटोज लगाना अपनी मेमोरीज वाली उनके साथ, ये फर्क पड़ता है।
हम्म। हाँ प्रॉपर फोटोज इतनी पुरानी हाँ।
और आने वाले वक्त में मुझे लगता है क्योंकि अब दोबारा तो बन नहीं सकता ट्रंप, वहां पर यही है कि कोई भी प्रेसिडेंट दो बार ही बन सकता है और उसके बाद नहीं बन सकता। तो बराक भी बन गया था दो बार, फिर हट गया, तो, तो ये चीज आती है। तो लेट्स
और ये मैंने जैसे वो वाली थी ना कि अगर वो जो निशाना उस टाइम जो अटैक हुआ था ट्रम्प पे खतरनाक होता उस टाइम पे बहुत।
हाँ भैया इधर उधर हो जाता ना कुछ भी, तो बहुत कुछ हो सकती थी। बाकी लेट्स सी किस तरीके का टेन्योर रहता है और सबसे पहले क्या काम करा जाता है। मुझे लगता है सबसे पहले फोकस तो करना चाहिए रशिया यूक्रेन वाले के ऊपर, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी इमेज सेंड करेगा पूरी दुनिया में कि हाँ इस बंदे ने बोला था और इसने करके दिखाया वो चीज।
हाँ कि भाई बहुत हो गया। हाँ।
लेट्स सी धीरे धीरे क्या क्या डेवलपमेंट्स आती हैं। बाकी मिलते हैं आपसे वीडियो के साथ। और आपको क्या लगता है कि इंडिया पर क्या इंपैक्ट आएगा, क्योंकि नॉर्मली हमेशा देखा गया है कि बाइडेन और आ, मोदी जी की अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी दिखती थी, वो पीछे से आके हक करना हर एक चीज, लेकिन जो एक माहौल ट्रंप और मोदी जी का था ना वो अलग ही था। चाहे वो स्टेडियम में आना, वहां पर वो वीडियो कितनी वायरल हुई थी, तो बहुत चीजें होती हैं।
हाँ।
और जियोपॉलिटिक्स है भैया, वो कहते हैं ना कि बहुत जल्दी आपके दोस्त बदलते हैं, बहुत जल्दी आपकी दुश्मनी बढ़ जाती है, तो वही चीज़ है। और अभी मुझे लगता है कि दोस्ती वाइज इंडिया यूएस का अच्छा रहेगा ये टाइम। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हो। Bye bye, take care.